हेलो दोस्तों नमस्ते कैसे हैं आप सभी आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज बुद्वार का दिन है और सुबह के बज़रे थे साड़े पांच और मैं यहाँ पे दस मिनट से जो है न बिस्तर में उठी के राम चे बैटी थी क्योंकि न जब सोके उठोना तो तुरंत उठने का मन करता नहीं है थोड़ा सा ऐसा लगता है कि बिस्तर में बैठी रहो और आज तो मेरा मन कर नहीं रहा था बट फिर भी उठना तो थाई तो चलो साड़े पांच से छे के बीच में जो है न मेरा डेली का है मैं उठी जाती ह और उठने के बाद से वही जो अपना फ्रेशन अप होना होता है हाथ मूँ वगेरा दोना होता है तो वो सब मैं कर लीती हूं मूँ पे बहुत अच्छे से पानी से दोलीती हूं ताकि जो नीद है न वो चली जाए और अभी आप मेरा मूँ देख सकते हूं बिलकुल नहीं है कि नीद भरी है लेकिन धीरे-धीरे करके ना नॉर्मल होने लगता है जैसे जैसे अपने रूटीन में आने लगती हूं तो जो नीद है न और सुस्ती है वो जाने लग जाती है और जब सुबह खिड़की दरवाजी वगरे खोल लीती हूं पाहर आती हूं ना मैं जब फ बहुत जाता अच्छा लगता है और मेरा डेली का रूटीन है जब मैं सुबह सो के उड़ती हूं ना तो पांदस मिन्ट के लिए इधरी में बाहर जो मेरे प्लांस वगरे है न तो उनके साथ थोड़ सा टाइम स्पेंड करती हूं प्लांस वगरे देखती हूं मुझी पानी है चाय का काम है न वह हो जाता है तो आज मैंना बिल्कुल नॉर्मल पानी पी रही हूं इसमें न कुछ भी मिलाने का अज मेरा मन नहीं है तो सिर्फ गरम गुर्णा पानी जो है न वहीं ले जाके यहां पर बैठूंगी और अभी सब करते कराते हैं जो टाइम होना कि यह सुबा के बज गये थे 6 और मैं बस आंडे का इवेट कर रही थी कि वो कब तक आएंगी और यह जो कपड़े न मशीन में मंगलवार की शाम को मैंने धो दिये थे लेकि मैंने रात में फैलाए नहीं तो फिर अभी सुबा सुबा ही जो है न कपड़े में फैला दूँगी तो यह न 9-10 बज़े तक सारे कपड़े जो है न सूख जाएंगे क्योंकि धूप यह साथ बज़े के बाद से इतनी तेज दूफ होने लगती है और 9-10 बज़े तक तो बहुत तेज दूफ हो जाती है तो अधर न आँटी भी आ गई थी और वो अपना बरतन वगराद हो रही थी तब तक मैंने सोचागे न मैं भी अपना काम जो है न वो स्टार्ट कर लेती हूँ तो आज मुझे न अपने घर के दो बाद रूम है न मेरे घर में तो आज मुझे अपने घर के दोनों बाद रूम मुझे क्लीन करने हैं तो मैंने सबसे पहले न यह जो दूसरे वाला रूम है जिसमें हम लोग नहीं सोते हैं इस वाले बाद रूम का यूज वैसे तो कम होत लेकिन इसको भी मैं बीड़ीच में साफ करती हूँ, तो मैंने हां पेढ लिया है गलफ्स और जो हार्पिक है वह मैं ठॉलिट सीट पर और जो वास बेसीन है, उसे मैंने हार्पिक लगा के एक मेरा ब्रुष रखा हुआ है, जब शीट को साफ करता हूँ साफ कर दीती हूँ तो बिल्हकुल चमक जाता है साफ हो जाता है क्योंकि नमझे बात्रूम बिल्कुल भी पसंद नहीं है बहुती जाता गंदा लगता है तो मैं मतलब हर दूसरी दिनी आए बात्रूम को अच्छे से वाश करती हूँ वैसे तो दूलना टो देली होता है लेकिन हार पिक हर दूसरे दिन ही मैं लगाती हूँ डेली हार्पिक का यूज नहीं करती मैं, हर दूसरे दिन मैं साफ करती हूँ हार्पिक से, उसके बाद से उपर की सफाई मेरी हो गई है, नीचे जो फ्लोर है ना, उसको मैं डेटॉल हैंड वास से साफ कर रही हूँ, तो डेटॉल हैंड वास साफ करने से ना, एक तो गंदग लगता है बातरूम जब जाओ ना तो अच्छी सी खुश्भु जैसे आती है तो अच्छा लगता है बातरूम को यूज करना भी तो यहां पर देखिए मैंने पुरा फ्लोर भी साफ कर दिया है और यह थोड़ा सा पीछे का एरिया है मेरे वाशिंग मसीन का जो कि बहुती छो हो ना तो हार दूसरे दिन तो नहीं हाफ्ते में एक दिन मैंधर पीछे की सफाई भी कर देती हो और मशीन के पीछे भी मैंने साफ कर दिया मुझे बड़ा सुकूर मिल रहा है उदर साफ सफाई करके क्योंकि नीचे बहुत मिट्टी सी जम गए थी तो साफ कर दिया और उसके बाद से बारी आती है पहले में क्या करती हुँ ना एक वेड़ वाइब से उसको उपर उपर से जितनी बी गंदगी रहती सा पोस देती हूं जो भी दाग दब्ब लगे रहते हैं उसके बाद को फिर पोस देती हूं तो बिलकुल जो मिरर है वो चमक जाता है क्योंकि बादरूम का मिरर भी ना पानी वनी जाता है चीटे वगार तो यह मेला बादरूम जो बिलकुल क्लीन हो गया और यह ना मैंने डोर मैट वाष किये थे तो दुलेवे जो डोर मैट है मैंने वहाँ पे रख दिया है और उसके बाएस से ये जो टब और मग उस बात्रूम में रखा रहता है क्योंकि बहुत कम यूज होता है तो फिर ये भी ना नीचे ना इसका थोड़ा सा गंदा हो गया था काला काला सा ना क्योंकि पानी यहाँ पे कभी-कभी बहुत गंदा आता है तो अगर धो नहीं दिर-दिर उगंदगी जमनी लग जाती है तो अभी बाहर भी पानी आ रहा था तो मैं टब को बाहरी लेकर आ गई और इसको भी अच्छे से वाश कर दिया है और इसको भी थोड़ी दिर मैं धूप में रख दूंगी ताकि बिलकुल अच्छे से साफ हो ज तो ये घर की जो छोटी मुटी सफाई रहती है इसका भी ध्यान रखना बड़ा ज़रूरी होता है तो एक बात्रूम तो मेरा घर का साफ हो गया है अब मैं आ गई हमारे में बात्रूम में जो की हमारा डेली ही बहुत बार यूज़ होता है तो इसको भी मैं साफ कर तो यहां पर जो भी समान रखा हुआ था ना बास्केट में तो वो मैंने यहां से हटा दिया है और उसके बाद से वही हार्पिक जो है वो लगा के जो है न मैं क्लीन कर रही हूँ और मेरा हार्पिक खतम हो गया बस लास थोड़ा से बचा था यह कहो कि मेरा जो दोनों भी मेरा आज साफ हो जाएगा तो आज दोनों बातरूम को मैं साथ में साफ कर रही हूँ नहीं तो नॉमली मैं पहले एक को करती हूँ फिर मैं दूसरे को करती हूँ क्योंकि आज मेरे पास बहुत टाइम था तो इसलिए ना मैंने एकी साथ दोनों बातरूम जो है ना वो साफ कर दिया है और अभी मुझे बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है बहुत जादा सुकून मिल रहा है कि मैंने आज ना दोनों बातरूम साफ कर दिये हैं और उसके बाद से बारियाती ब्रश करने की तो मैंने ब्रश वगर कर लिया है और अपना फेश वास मैं यहाँ पर करूंगी बहुत अच्छे से जो है ना मोध होंगी तो आज बड़ा सुकून मिल रहा है इसके बाद से ना फिर मैं नहा लेती हूँ तो नहाने से पहले के यह मेरे जो सारे काम थे ना यह सारे मैंने जो निप्टा दिये है तो मैं नहा के आ चुकी हूँ और ना आज मैंने हेर वाश भी किया है क्योंकि कल रात में ना मैंने बालों में ओईलिंग किया था तो अभी बाल तो धो नहीं था हर मतलब गर्मियों में दूसरे दिन पर मैं अपने जो बाल है ना वो मैं धो लेती हूँ और मेरा भी पुरा घर जो है ना साफ है पुरी घर की जो डस्टिंग है वो मैंने अलेडी कर दी है मेरे दूने बातरूम साफ हो गए तो पुरा घर अंदर से बाहर लेके किचन से लेके बातरूम तक सब कुछ साफ है ना तो बड़ा सुकून मिल रहा है और यहां पे नहाद होके ना जो सुबा की पूजा है वो भ गैस है ना मैं उसको पोचं रही हो सुबह चाव बनाई थी ना चाय थोड़ी से गिर गही थी तो और वैसे भी जब सुबह कर नास्ता दश्टा बनाती हूं तो एक बार मैं गैस को पोच देती हूं और गैस की नीचे में जभी भी उठाती हूं आजकल तो मुझे पहले मच तो फिर मैंने गैस वगएरा पोस दिया प्लेटफॉर्म भी पोस दिया और बना रही हूं बढ़ियांसी अद्रक वाली कड़क गरमा गरम चाय और नहाने के बाद तो बस अच्छी सी चाय मिल जाएना तो और क्या ही चाहिए और हस्बेंट भी यहां पर उठ गया थे ओसकर की फिर हम लोग लंच करेंगे तो यहां पर जो मैंने एग है वो बॉयल करने के लिए रख दिया है जब तक अधर एग बॉयल होता है तब तक मैं इधर उसके जो तटकी की तैयारी है ना बोमे कर लेती हूँ तो अभी में निकाल रही हूं चावल मैंने हज्मने से पूछा तो आपको रोटी खाना है कि चाला खना है तो आपको रोटी खाना है तो है तो मुझे तो इतनी खुशी मिल गई तो एक तरफ मैंने जो है ना वो चावल रख दी है तो जब कोई बोलता है ना कि रोटी मत बनाओ चावली बना दो तो जो खुशी है ना आप housewife जो लोग हैं वो समझ सकते हैं कि रोटी ना बनाने की खुशी कितनी जादी होती है चाहे चार रोटी ही मतलब बनाना पड़े तो जली उधर ना चावल रख दिया उधर दूद भी रख दिया गरम करने के लिए और जिसमें अंडे बनाने मैंने वह भी रख दिये और इधर मैं ने काट लिया है एक टमाटर और यह टमाटर मेरे गार्डन का ही है, विलकल फ्रेम्धर औरगेनिक टमाटर है और आज इस ही में बना रियों में अंड़े तो मैंने तेल डाला उसके बाद से जीरा और हरा मिर्च को मैंने दो टुकडे में बस काटा है लंबा लंबा वो मैंने डाल दिया है तीन हरी मिर्ज डाल दी थी और जो प्याज है वो डाल दिया है प्याज जब भून गया उसके बाद से जो मेरे पंगार्लिक और जिंजर का पेस्ट रखा हुआ था न तो वो डाला है और उसके बाद से टमाटर और जो बेसि में खाना वन टेबल स्पून में ऑईल में खाना बना रही हूं स्टार्टिंग में थोड़ा देखो जब जादा तिल की आता रहती ही न फिक कम तिल खाओ तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है मतलब मुझे तो कोई फारक नहीं पड़ता मेरा हस्बिन की बात बतारी हो ल तो पहले से उबला वहा था बस ग्रेवी पकनी बाकी थी और बस इसमें मैंने उपर से डाल दे खुप सारा हारा धनिया तो जो मारा एककरी है बन गया है चावल भी बन गया है और इसके बास से जब हमारी यहां पर जाड़ो पुछा जो हमारी मेड लगाती है न तो यह सब जो कार्पीट वगरा जो कालीन से बिछी रहती है न रानर वगरा तो उठा की उपर रख देती है वो तो जब वो चली जाती है फिर उसके पास से मैं इसको जो है न बिछाती हूं और सेट करती हूं और जो मुझे डस्टिंग भी करनी रहती है न तो फिर मैं भी हटा की डस 5.30 to 9.30 morning का vlog I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों मिलते हैं एक next vlog में तब तक लिए अपना ख्याल रखे Bye Bye